प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें आज मैं आपको आज के देनिक पंचांग के बारे में बताने जा रहा हूँ आज दिनांक 9 सितंबर 2020 दिन बुद्धवार बुद्धवार भगवान गनेश का दिन माना गया है आज जिनका भी जन्म दीन है उनको उनके जन्म दीन की धेर सारी शुब कामना है भगवान गनेश का करपा आप सभी भक्तों के उपर सदा बना रहे आज आश्विन माह की शुकल पक्ष की शप्त में तिथी होगी अगले दिन रातरी दो बचकर साथ मिनट तर सुर्योदय सुभा छे बचकर बारह मिनट और सुरयास्थ साम छे बचकर सैंटीस मिनट चंद्रोदै यानि कि चंद्रमा ओदित होंगे रातरी 11 बचकर 8 मिनट पे और चंद्राष्ट यानि कि चंद्रमा अस्थ होंगे सुभा 11 बचकर 58 मिनट पे सुरी शीह राशी में रहेंगे और चंद्रमा वरिष राशी में यह वर्षा रितू है अयन दक्षिनायन रहेगा नशत्र की बात करें तो कृतिका नशत्र सुबह 11 बचकर 16 मिनट तक उसके बाद हो रोहिने नशत्र दिशाशूल की बात करें तो आज बुद्धवार दिन होने के कारण आज के दिन उत्तर पुर्व और इशान दिशा की यात्रा ना करें यह आपके लिए लावकारी नहीं होगा विशेशकर उत्तर दिशा की यात्रा ना करें अगर ज्यादा जुरूरी हो घर से बाहर निकलना तो घर से तिल या धनिया खाकर बाहर निकले तो अच्छा रहेगा इससे पहले पांच कदम पीछे चले फिर अपने गंतविक योर आगे बढ़े बुद्धवार गनेश भगवान का दिन माना गया है आज के दिन सुबह अश्टनान करके सुद्धवस्त्र धारन कर भगवान गनेश जी का पूजन करे भगवान गनेश को जल, चंदन, अक्षत, दुरवा, सिंदूर उनको चड़ाए, धूप दीप दिखाए और नवेद्य मोदक का भोग लगाए, तो आपके लिए बहुत ही लाबकारी होगा आज पित्री पक्ष का साथवा दिन का स्राध होगा पित्री पक्ष के दौरान अपने प्रवजों के निमित शभी तरपन श्राध कर्म आदी करते हैं आज महालक्षमी व्रत का समापन होगा अब आए जानते हैं आज के शुभ महुर्थ के बारे में तो शुभ महुर्थ यानि कि अभीजीत महुर्थ दो पहर 12 बजकर 1 मिनट से दो पहर 12 बजकर 49 मिनट तक और गुली कालम समय होगा दो पहर बारा बचकर पचीस मिनट से दो पहर एक बचकर अंठावन मिनट तक अब आईए जानते हैं आज की अशुब शमय के बारे में राहुकाल समय के दौरान कोई भी शुब कारिय नहीं करना चाहिए यह लावकारी नहीं होता है जहां तक कीस का नुक्षान भी उठाना पड़ सकता है तो राहुकाल का समय होगा दो पहर तीन बचकर 31 मिनट से साम 5 बचकर 5 मिनट तक यह विक्रम शमबत 2077 प्रमादी है और शक शमबत 1942 सरवरी तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर की जरूर बताए हमारे चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी दबाए वीडियो को अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें लाइक करें शभी शुखी रहे और स्वस्त रह जय स्रे राधे कृष्ण धन्यवाद